Learners, I am Deeksha Sharma and you are watching commerce.com. Today's lecture is all about evaluation. So evaluation एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है पूरी एक टीचिंग प्रोसेस का, राइट right? अगर आप इस एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ना देखो तब भी एक टीचर जो अगर पढ़ा रहा है वो इवेलुएट ही ना करे कि उसने जो पढ़ा दिया उसके बाद रिजल्ट्स क्या रहे, मतलब बच्चों को कितना समझ में आया या नहीं आया, तो पूरी प्रोसेस का कोई फ़ायदा नहीं है क्योंकि ऑब्जेक्टिव फुलफिल हुआ या नहीं वो क्लियर ही नहीं होगा। सो, इसमें कौन से मेथड्स यूज़ होते हैं, किस तरह की टेक्निक यूज़ होती हैं, वो हम यहाँ पर देखने वाले हैं, right. So let's just start this lecture. Before starting please like this video and subscribe to commerce.com for valuable content. Okay, so evaluation, evaluation क्या है वो पढ़ने से पहले एक बार हम जो इससे मिलती जुलती टर्म्स हैं, जैसे कि मेज़रमेंट है, जैसे कि असेसमेंट है, जैसे Evaluation है, राइट right? ये तीनों आपस में इंटर रिलेटेड लग रही है ना आपको कि मेज़रमेंट और लेकिन इनमें कुछ डिफरेंस है। डिफरेंस क्या है? डिफरेंस है इनकी स्टेजेस का, राइट। सो फर्स्ट स्टेज होती है मेज़रमेंट की, जिसमें कि हम सिर्फ जैसे कि टेस्ट लिया और हमने क्या बता दिया कि किसी भी स्टूडेंट के मार्क्स कितने आए या उसने कितना ग्रेड आया उसका, ये चीज़ें बता दी। क्वालिटी या क्वांटिटी की फॉर्म में हमने बता दिया कि उस इंडिविजुअल ने कितना स्कोर किया, यानी कि quantitative gathering information of one's performance, कि उसकी जो भी परफॉर्मेंस आई उसको क्वांटिटी की फॉर्म में हमने अगर हम बता देते हैं या फिर उसका डेटा कलेक्ट करते हैं, उसे बोलते हैं मेज़रमेंट। मेज़र कर लिया, ओके। असेसमेंट होती है जिसमें हम कंपेयर करते हैं, क्योंकि आपने सिर्फ एक स्टूडेंट से पूछ लिया, ओके तुम्हारे दस नंबर आए, ठीक है, उसके बाद क्या उससे उसकी परफॉर्मेंस में कुछ इम्प्रूवमेंट होगा क्या? क्या आपको पता लगेगा कि ये किस लेवल पे है? आपको लेवल तब पता लगेगा कि आप उसके मार्क्स को किसी और के साथ भी कंपेयर करोगे। सो आपने कंपेयर किया पूरे क्लास के मार्क्स को या फिर दो तीन बच्चों के मार्क्स को, जैसे कि यूजुअली होता है क्लास में कि फर्स्ट कौन आया, सेकंड कौन आया, ये चीज़ें जब आती हैं। सो एग्जाम्पल भी वही लिया है कि if a student stood first, तो ये जो आपने फर्स्ट निकाला, कंपेयर किया ना सभी बच्चों के मार्क्स को और then उस फर्स्ट सेकंड थर्ड निकाला, तो वो हो गई असेसमेंट, राइट। तो असेसमेंट के थ्रू जो स्टूडेंट है उनमें कंपटीशन बिल्ट होता है, उनमें और सीखने की जो एक पावर है या फिर आप मोटिवेशन कह सकते हो वो आएगा। लेकिन उससे भी ज़्यादा और ज़रूरी क्या है, Evaluation. Evaluation के अंदर अब आपने मार्क्स बता दिए सबके कि किसके कंपेयर में कौन ज़्यादा है, अब हमें देखना है कि जो परफॉर्मेंस है एक एक इंडिविजुअल की वो पिछली बार से कितनी अच्छी हुई है या नहीं, राइट। सो कंपेयर करो उसकी परफॉर्मेंस को। जैसे कि अगर राम है, राम फर्स्ट आया है लेकिन उसकी परफॉर्मेंस में कोई इम्प्रूवमेंट नहीं हुई, उसके मार्क्स बल्कि पिछली बार से और ज़्यादा कम हो गए, तो क्या करना है हमें इम्प्रूव करने के लिए हमें ये देखना है कि योर मार्क्स या फिर उसके मार्क्स पिछले एग्ज़ाम से इस बार अच्छे हुए हैं तो वो उसे बताओ। सो यहाँ पर होता है add value to assessment of one's performance, यानी कि जो असेस करके कुछ भी एक रिजल्ट आया उसमें और वैल्यू ऐड करना, राइट। ताकि जैसे कि एक हमें रिपोर्ट कार्ड मिल जाता है, उसमें मार्क्स लिखे होते हैं, उसके बाद हमारी पोजीशन लिखी होती है और उसके नीचे लिखा होता है कि ट्राई हार्ड या फिर एक्सीलेंट, ये चीज़ें क्यों लिखी होती है, वो पह, वो होती है Evaluation, राइट। जो सबसे पहले मार्क्स लिखे वो मेजरमेंट, जो वहाँ पोजीशन लिखी वो असेसमेंट, और उसके नीचे जो कि आपको ये बताया गया है कि आपने एक्सीलेंट वर्क किया या फिर ट्राई हार्ड, ये सब चीज़ें बता रही हैं कि Evaluation के बाद आपकी परफॉर्मेंस कैसी है, ठीक है, उसमें एक वैल्यू ऐड करने की ज़रूरत है या नहीं, वो चीज़ें शो करता है evaluation. Now it's clear to you, okay. So अब हम इसे एक फार्मूला के थ्रू भी जो कि ऐसे ही बिल्ड कर लिया, comparison of two sets of information, ठीक है, उसको लो और साथ में उसकी प्लेसमेंट ऑफ वैल्यू कि उसमें क्या वैल्यू ऐड करनी है, वो दोनों अगर मिक्स हो जाएं तो वो बनता है Evaluation, राइट। सो इसकी डेफिनेशन क्या है, evaluation is a systematic process collect, uh, collecting, analyze, interpreting information to determine the extent to which the instructional objective are be achieved. यानी कि जो आप डेटा कलेक्ट करो और साथ में फिर उसको एनालाइज करो, इंटरप्रेट करो वहाँ से रिजल्ट, ताकि आपका जो ऑब्जेक्टिव है, इंस्ट्रक्शनल ऑब्जेक्टिव, वो फुलफिल हो सके। यानी कि आप यही तो चाहते हो कि हर बच्चे को एक अच्छी एजुकेशन मिले। एक स्टूडेंट के लिए का ये एग्जाम्पल मैं ले रही हूँ, तो आप चाहते हो कि आपकी क्लास में सबको एक वैल्यूएबल एजुकेशन मिले और वो वहाँ से कुछ नया सीखें, यही आपका ऑब्जेक्टिव है। सो वो फुलफिल होगा Evaluation के थ्रू, वहाँ से आपको पता लगेगा वो हो भी रहा है या नहीं और आपको क्या चेंजेस करना है। It's clear to you. Now types of evaluation. अब जो Evaluation करने के कितने टाइप्स हो सकते हैं वो भी अलग-अलग हैं, अकॉर्डिंग टू अप्रोच हम देख सकते हैं, जो कि क्वांटिटेटिव एंड क्वालिटेटिव है, यानी कि अगर आप क्वांटिटी के बेस में उनके मार्क्स बताओ या फिर टेस्ट लो, असेसमेंट करो। और एक है क्वालिटेटिव, जहाँ की आप जो Evaluation है क्वालिटी चेक करने के लिए करो कि क्या क्वालिटी है, राइट, ओके, यानी कि उनकी लर्निंग की। According to phase of instruction, अब इंस्ट्रक्शन के फेज़ पे जैसे हो सकती है इंस्ट्रक्शन या फंक्शनल के बेस पे प्लेसमेंट, डायग्नोस्टिक, फॉर्मेटिव, समेटिव, इन्हें हम पढ़ेंगे। अकॉर्डिंग टू नेचर और references, norm referenced and criticism, तो क्रिटिकल हो सकती है और नॉर्म रिलेटेड हो सकती है। According to purpose, diagnostic, aptitude test, achievement test and proficiency test, ये हो गया। According to grade, direct indirect हो सकते हैं। So let's move to the explanation of these all. Okay, so first one is evaluation. Evaluation according to approaches. Approach के बेस पर Evaluation कैसे हो सकता है? Quantity technique and qualitative technique. So जो क्वांटिटेटिव टेक्निक है वहाँ पर आप रिटन एग्जाम ले सकते हो, राइट, ओरल एग्जाम ले सकते हो, प्रैक्टिकल एग्जाम ले सकते हो और वहाँ पर मार्क्स आप दो, यानी कि इनसे आप क्या कर रहे हो, एक क्वांटिटेटिव मेजरमेंट कर रहे हो। क्वालिटी आपको देखनी है इंटरव्यूज़ के थ्रू आप देख सकते हो, चेकलिस्ट, रेटिंग स्केल, जैसे कि अगर एक रेस्टोरेंट की रेटिंग लेनी है तो वहाँ क्या रिटन एग्ज़ाम लोगे उसका? नहीं, वहाँ आप रेटिंग का सिस्टम देखोगे या कॉम्पिटेटिव रिकॉर्ड्स हो सकते हैं। सो ये सारी चीज़ें क्या है, यहाँ से भी परफॉर्मेंस एनालाइज हो सकती है qualitative, right. So okay, let's move to the next one. According according to phase of instructional function, यानी कि इंस्ट्रक्शन या फिर फंक्शन के बेस पर। So placement evaluation and diagnostic evaluation. So placement के बेस पर क्या है, it determine the knowledge and skill the student purpose which is necessary at the beginning of instruction in the area. यानी कि अगर आप कहीं पर एक एडमिशन का ही सारे एग्जाम्पल स्टूडेंट के लेते हैं क्योंकि हम टीचिंग को ही पढ़ रहे हैं, तो अगर आप कहीं पर जा रहे हो एडमिशन के लिए, राइट, सो अगर आप एडमिशन के लिए कहीं पर भी अप्लाई करोगे तो एक प्लेसमेंट के लिए आपको एग्ज़ाम देना होगा, क्योंकि वो जानना चाहते हैं कि आपकी पीरियर स्किल्स क्या हैं, कि इस इंस्टीट्यूट में आप सबके साथ पढ़ने लायक हो या नहीं, राइट। तो एक नॉलेज और स्किल का टेस्ट होता है जो कि नेसेसरी है एक बिगिनिंग में किसी एक सब्जेक्ट को आप ले रहे हो तो आपको कुछ नॉलेज पहले से होनी चाहिए। सो, ये हो गया हमारा placement evaluation. Now next one is diagnostic evaluation. Diagnostic evaluation होता है बिल्कुल उस तरह जैसे अगर आप एक डॉक्टर के पास जाओ और डॉक्टर आपको पूछे कि ओके आपने कल क्या खाया, आपने कल पहले से कोई दवाई ली है या नहीं, आपको ये कितने दिन से है, ओके, तो ये सारी चीज़ें। तो इसी तरह एक टीचर भी ये जानना चाहता है कि आपने पहले से कितना पढ़ा है, आपको पहले से किस नॉलेज है, आपने कितने मार्क्स गैदर किए। तो ये सारी चीज़ें कि कुछ भी पढ़ाने से पहले जब अब एक क्लास शुरू हो रही है तो टीचर जानना चाहेगा कि उसकी पीरियर नॉलेज कितनी है स्टूडेंट्स की, राइट।
So this evaluation can be done between the course of evaluate student. It is done now known to the basic understanding level of student, यानी कि उनकी बेसिक अंडरस्टैंडिंग कैसी है किसी भी एक कॉन्सेप्ट से पहले। अब कॉन्सेप्ट को जैसे शुरू किया, टीचिंग को ही मान लो पढ़ाना शुरू किया, तो उनसे पूछ लिया कि तुम्हारे लिए टीचिंग का क्या मतलब है, ये पूछ लो। या फिर जैसे कि लर्निंग शुरू किया तो आप लर्निंग को किस तरह से देखते हो, किसी भी कॉन्सेप्ट के बारे में वो क्या सोचते हैं पहले से वो जान लिया, और बाद में जो टीचर उस चीज़ में चेंज करना चाहता है, राइट, वो कुछ सोचते हैं और असलियत में मतलब कुछ और है, तो टीचर उससे इस प्रोसेस के थ्रू उनका इस बिहेवियर को चेंज करेगा ना, यही ऑब्जेक्टिव है। सो टीचर के लिए यहाँ आसान हो जाएगा कि वो किस तरह से उनके बिहेवियर में चेंजेस लाए। So that's all. Diagnostic evaluation यहाँ तक क्लियर हुआ। Okay, let's move to the next one. According to phase of instruction, instruction function, उसी में ही जैसे दो वहाँ पर हमने क्लियर कर लिए और बाकी दो यहाँ हैं, जिसमें कि फॉर्मेटिव Evaluation एंड समेटिव है। फॉर्मेटिव होता है कि जैसे अगर आपकी टीचिंग पूरी चल रही है अभी और टीचर बीच में ही कोई क्वेश्चन रेज कर दे, या फिर जैसे कि एक ही चैप्टर कंप्लीट हुआ उसके बाद कोई टेस्ट बोल दे या क्विज करवा ले, तो उससे क्या होगा, टीचर ये जान पाएगा टीचिंग जो चल रही है अभी, यानी कि अब अभी आपका कॉन्सेप्ट भी पूरा नहीं हुआ, तो टीचर ये जानना चाहता है कि जो वो समझाना चाह रहा है वो क्लियर है भी या नहीं। Okay, so now it's clear to you. Formative evaluation can be defined as classroom instruction between teacher and student in order to know the student's learning status. यानी कि जो स्टूडेंट का लर्निंग स्टेटस है, अभी वो कितना सीख रहा है, वो सुन भी रहा है या नहीं, ये सारी चीज़ें देखने के लिए टीचर और स्टूडेंट जब इंटरेक्ट करते हैं बीच में क्लास के, तो उसे बोलते हैं। अब वो इंटरेक्शन कैसे भी हो सकता है, वो रिटर्न भी हो सकता है कि उसे बोल दिया जाए कि टेस्ट लिख कर दो या ओरल सुन लो, तो ये सारी चीज़ें। Formative evaluation can be carried out at any of the stage of learning, यानी कि बीच में जो प्रोसेस वो कभी भी हो सकता है कि शुरुआत में पूछ लिया, बीच में पूछ लिया, कभी भी वो फॉर्मेटिव Evaluation किया जा सकता है। Okay, it increase the speed of learning because of teacher can identify the area where student is facing problem. अगर टीचर बीच बीच में ही स्टूडेंट से पूछता रहे, उसको इवेल्युएट करता रहे, तो क्या है, लर्निंग प्रोसेस बहुत अच्छी हो जाएगी, क्योंकि स्टूडेंट का भी ध्यान फिर टीचर पे जाएगा, राइट, क्योंकि उसे पता है कि टीचर ध्यान दे रहा है, और टीचर के लिए ये ईजी हो जाएगा कि उसे पता लगेगा ओके इसे इतना समझ में आया, अभी इतना और बाकी है, ये सारी चीज़ें, राइट। सो एक एग्जाम्पल है कि ये एग्जाम्पल नहीं, जैसे कि ये इन प्रोसेस Evaluation भी बोलते हैं इसे, कि प्रोसेस के दौरान ही जो Evaluation किया जाए वो।
सो एग्जाम्पल है जैसे क्विज ले ली या डिस्कशन करवा लिया, वो सारे क्या है, फॉर्मेटिव Evaluation. ओके, अब समेटिव Evaluation क्या है? समेटिव Evaluation होता है कि बिल्कुल आपका एक कॉन्सेप्ट या चैप्टर या फिर आपका पूरा एक जो सेमेस्टर था वो ख़त्म हो जाए तब कोई टेस्ट या फिर एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया जाए उस पूरी नॉलेज को टेस्ट करने के लिए, उसे बोलते हैं समेटिव। ठीक है, यानी कि समेटिव से ही पता लग रहा है, समेशन करके इवेलुएट करना। So it is given at the end of the year और unit. Summative assessment assess a student's measure और अ टॉपिक आफ्टर इंस्ट्रक्शन। पूरी इंस्ट्रक्शन सब कुछ समझाने के बाद जो स्टूडेंट को टेस्ट देकर ये देखा जाए कि ओके ऑब्जेक्टिव फुलफिल हुआ या नहीं हुआ। ओके, सो उसे बोलेंगे summative. This contrast with the form, ये अलग है फॉर्मेटिव से, क्योंकि यहाँ पर हम समरी देखेंगे कि उन participant developed a particular time, कि एक टाइम के बाद जितना उन्होंने सीखा कि कितना चेंज आया, कितना उन्होंने सीखा, ये देखते हैं। लेकिन फॉर्मेटिव में तो हम लगातार, तो वहाँ पे गलतियाँ हो रही हैं तो कोई दिक्कत नहीं होती। सो एग्जाम्पल है फॉर समेटिव का कि ग्रेडिंग फाइनल लर्निंग आउटकम, जैसे कि हम लास्ट में ग्रेडिंग आती है या फिर जो मार्क्स दिए जाते हैं वो सब क्या है, वो सब समेटिव का ही एक, जैसे हमारे फाइनल एग्ज़ाम बोलते हैं हम, या फिर दिसंबर एग्ज़ाम, ऐसे कर करके एग्ज़ाम्स होते हैं, तो उन्हें हम बोलते हैं समेटिव Evaluation. ओके, और जो यूनिट टेस्ट वगैरह या फिर जो क्लास में रेगुलर ऐसे ही टेस्ट होते हैं तो वो सब आएंगे फॉर्मेटिव में। According to nature of reference, अब रेफरेंस के बेस पर कैसे हो सकता है, नॉर्म रेफर्ड। नॉर्म रेफर्ड में क्या होगा, एक एग्जाम्पल के थ्रू समझो। जैसे कि अगर आ, किसी के मार्क्स हैं, किसी ने सेकंड पोजीशन आई, तो उसे हमने किससे कंपेयर किया, बाकी बच्चों से ना, बाकी फोर्टी बच्चे अगर क्लास में हैं, फोर्टी हैं और उसकी सेकंड पोजीशन आई, तो हमने देखा कि ओ ये पूरी चालीस बच्चों में से सेकंड आया है। या फिर हम कहें कि इसके एटी परसेंट मार्क्स हैं, एटी परसेंटाइल है, परसेंट मार्क्स नहीं, परसेंट मार्क्स हो जाएगा क्रिटिसिज्म। देखो जैसे कि हमारे यूजीसी में ही मार्क्स आते हैं, उसमें लिखा होता है नाइन्टी नाइन पॉइंट समथिंग परसेंटाइल, यानी कि उसने सिर्फ वो एक ही परसेंट ऐसे बच्चे हैं जिनसे पीछे है, वरना वो नाइन्टी एट परसेंट बच्चों से आगे है, ये बताना, यानी कि अपनी रैंक को दूसरों से कंपेयर करके, right. So a norm referred test, it is used to ascertain individual status with respect to performance of other individual, यानी कि अदर इंडिविजुअल की परफॉर्मेंस से एक इंडिविजुअल की परफॉर्मेंस को कंपेयर करना, यानी कि इन दोनों की जो परफॉर्मेंस है उसको कंपेयर करके इसे बड़ा या इसे बड़ा बताना, वही क्या है, नॉर्म रेफर्ड Evaluation. ओके, So now criterion referred evaluation. तो क्राइटेरियन रेफर्ड में क्या होगा कि यहाँ आप एक इंडिविजुअल को किसी और से कंपेयर नहीं करोगे, आप उसी की परफॉर्मेंस को देखोगे। यानी कि उस, जैसे कि स्पीड, यहाँ पर एक एग्जांपल दे रखा है, दीक्षा की जो टाइपिंग स्पीड है वो 58 वर्ड्स पर मिनट है, या फिर राम ने 50 मार्क्स स्कोर किए, या फिर राम के 50% मार्क्स आए, परसेंटाइल नहीं परसेंट मार्क्स आए, तो वो सारी चीज़ें क्या होंगी, ये होगी क्राइटेरियन रेफर्ड Evaluation. यानी कि इंडिविजुअल का जो स्टेटस है वो किसी और से कंपेयर नहीं, वो उसकी खुद की रेफरेंस है, उसकी खुद की परफॉर्मेंस को हमने मेज़र किया है, right. Okay, so it's all. Now let's move to the next one. So now diagnostic test होता है कि जैसे एरिया ऑफ लर्निंग आपकी कितनी है आइडेंटिफाई करना और आपको कहाँ पर दिक्कत है। पहले से अगर आपकी नॉलेज को टीचर देख लेगा तो वो पता लगा लेगा कि उसे कितना आगे और उस पर वर्क करना है, right. Now aptitude test. Aptitude test जो टेस्ट है वो होता है कि बेसिक कैरेक्टरिस्टिक्स को डिफाइन करना किसी भी एक टास्क को कंप्लीट करने के लिए। यानी कि अगर आप फिज़िक्स लेना चाहते हो तो जो आपका स्कूल है वो एक टेस्ट कंडक्ट करवा सकता है ये देखने के लिए कि आप फिज़िक्स को अच्छे से आगे पढ़ भी पाओगे या नहीं। तो ये सारी चीज़ें एप्टीट्यूड टेस्ट हो जाएगा उसमें। जैसे होता है कई सारे स्कूल्स में कि साइंस लेने से पहले एक टेस्ट कंडक्ट कंडक्ट करवाया जाता है, तो ये सारी चीज़ें हो गई एप्टीट्यूड टेस्ट में। अब अचीवमेंट टेस्ट हो जाएगा। Such test aim to measure the extent to which the objective of a course has been achieved, कि आप उस कोर्स को कितना अचीव कर पाए हो, यानी कि आपने एक पीरियड ऑफ टाइम में जो सीखा अब आप कितना सीख पाए। यानी जैसे कि आपके फाइनल एग्ज़ाम होते हैं वो एक एग्जाम्पल है इसका अचीवमेंट टेस्ट का। एंड प्रोफिशिएंसी टेस्ट होता है, जैसे कि these test aim to assess the general ability of a person at a given time. यानी कि अगर आप 12th class में हो तो एक जर्नल टेस्ट ले लिया आप ये देखने के लिए कि आपका मेंटल लेवल कैसा है, आईक्यू कैसा है, तो ये सारी चीज़ देखने के लिए, राइट। सो ये प्रोफिशिएंसी टेस्ट हो जाएगा। So now it's clear to you. Okay, now direct grading according to grades, direct grading and indirect grading. So direct grading में क्या होगा कि आपके जो मार्क्स आए उसको हम A, A plus, B plus इस तरह से डिफाइन करते हैं एग्जामिनर एग्जामिनर। लेकिन इनडायरेक्ट ग्रेडिंग में क्या होता है, इनडायरेक्ट ग्रेडिंग के अंदर जो आपके पहले मार्क्स आए, यानी मान लो आपके सेवेंटी परसेंट मार्क्स आए वो भी आपको बता दिए, फिफ्टी परसेंट आए तो वो भी बता दिए, साथ में फिर आपका जो आपको क्या कहा कि अगर आपके सेवेंटी परसेंट है तो डिस्क्रिप्शन लिख दिया, तो इनडायरेक्ट ग्रेडिंग में क्या है, in this method the performance of an examinee, जिसने भी एग्ज़ाम दिया तो उसके पहले तो मार्क्स बता दिए कि आपके 80% मार्क्स हैं या फिर 70% हैं, तो उनके अकॉर्डिंग उन्हें क्या कहा, आप ए प्लस हो अगर 70% से ऊपर है, 70 से नीचे है तो आप बी प्लस हो, या फर्स्ट डिवीजन है या सेकेंड डिवीजन है, इस तरह से। एंड ये हो गया एब्सोल्यूट ग्रेडिंग, यानी कि इनडायरेक्ट में भी एब्सोल्यूट ग्रेडिंग का एक एग्जाम्पल दिया। लेकिन रिलेटिव ग्रेडिंग क्या है, in this system grade of a student decided not by her performance alone but the group. जैसे कि यूपीएससी का अगर आप एग्ज़ाम दो या फिर आप आईबीपीएस का दो, तो वहाँ क्या होगा, आपकी खुद की परफॉर्मेंस नहीं, आपको औरों की परफॉर्मेंस, पूरे ग्रुप की परफॉर्मेंस के बाद ग्रेड दिए जाएंगे, राइट, कि आप फर्स्ट ग्रेड में हो, सेकंड ग्रेड में हो, थर्ड में हो, इस तरह से। Now it's clear to you. That's all for today's lecture. I hope you learn very well and, uh, receive all the knowledge here. So keep learning, keep growing, and please subscribe to commerce.com for all valuable classes and content we are providing here. Thanks for watching and please like this video and subscribe to our channel.